फिलस्तीन के गजा में इमीडियेट सीस फायर जंग को रोकने के आवहान करने वाले संयुक्त राश्ट्र सुरक्षा परिशत के प्रस्ताव को संयुक्त राज्ये अमेरिका ने ठुकरा दिया है अमेरिका खुले तोर पर इसराइल के जरिये फिलस्तीन में नरसंगहार करवा रहा है तो दूसरी तरफ युद्ध विराम के खिलाफ खड़ा है अब ये साफ हो गया कि जंग अमेरिका कर रहा है ना कि इसराइल अमेरिका की कटपुतली है इसराइल आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद के प्रस्ताव पर 13 मुलकों ने गजा में युद्ध विराम के लिए वोट किया अमेरिका और ब्रिटेन ने इसके खिलाफ वोट किया बताया जा रहा है कि अमेरिका, ब्रिटेन, इसराइल की ये जुगलबंदी आने वाले वक्त में सारी दुनिया के लिए कहर बनेगी राजनीतिक विशलेशकों के मुताबिक अमेरिका अपने दो चम्चों ब्रिटेन और इसराइल को लेकर इसलामिक मुलकों को भड़का रहे है ताकि मुसल्मानों पर हमला करके उन्हें कमजोर किया जा सके लेकिन अगर ऐसा होता है, तो मुसल्मान कमजोर हो या ना हो कारी के साथ तब तक के लिए इजाज़त आप देख रहे हैं SD24